हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। Welcome back to Parul ki duniya. और हम आज बना रहे हैं रवे वाला cake, यानी सूजी वाला cake. सूजी वाला जो cake होता है एक्चुअली वो हेल्दी भी होता है और आपके घर का बना हुआ होगा तो आपके बहुत हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होगा, क्योंकि आप सब घर का उसमें यूज़ कर रहे हो, आप कुछ भी आर्टिफिशियल नहीं यूज़ कर रहे हो। तो here this is रवा यानी सूजी, जिसको मैंने छान लिया है। और अब इसको मैं, वैसे तो ये बारीक सूजी है लेकिन फिर भी मैं इसमें क्या करूँगी, मैं सूजी को एक बार मिक्सर में चला लूँगी। ये डेढ़ कप करीब सूजी हमको चाहिए। हम इसी इसी कप के मेजरमेंट से कर रहे हैं, तो हम इसी कप के मेजरमेंट से एक कप रवा ये ले रहे हैं और आधा कप और लेंगे। तो ये छान लिया है मैंने पहले इसको। छानने के बाद अब मैं इसको इसमें एक मेजरमेंट के लिए भर रही हूँ, ताकि किसी भी तरह की, ये मिक्सर है जिसमें हम, और ये देसी तरीका हमारा जिसमें हम, अभी भी ये प्रॉपर आधा कप नहीं हुआ है, तो इसलिए हम इसको पूरा करने के लिए थोड़ा सा और, थोड़ा मुझे लगता है कि ज़्यादा ना हो जाए तो हम और भी कम कर लेते हैं, बस इतना काफ़ी होगा। ये हमने आधा कप जो शुगर है, शुगर का पाउडर बना के रख दिया है, आधा कप शुगर का पाउडर है ये, और ये रवा है, इसको मैं एक बार मिक्सर में चला लूँगी और ये शुगर के साथ ही मिक्स हो जाएगा, तो कोई बेकार चीज़ नहीं है, because sugar के साथ ही हम इसको चला रहे हैं। घर का दही हम, घर का घी हम ले रहे हैं, घर का ही बना हुआ घी हमारा। इसमें हम इसको हमें आधा कप लेना है मेजरमेंट के हिसाब से, तो हम आधा कप घी ले रहे हैं। एज you can see, ये आधा कप घी गया। थोड़ा सा और ले रहे हैं क्योंकि कई बार कप में ही रह जाए, ठीक है। तो ये आधा कप घी गया। आप मिल्क मेड यूज़ करते हैं अपने आ, cake में, लेकिन हम मिल्क मेड भी बाहर का आर्टिफिशियल कुछ नहीं डाल रहे हैं इसमें। ओके, ये भी घर का बना हुआ दही है, एज you can see, बाहर का मार्केट वाला दही नहीं है, हम इसी को घर में यूज़ करते हैं रेगुलरली। इसे भी मुझे आधा कप करीब लेना है, तो ये मैंने आधा कप दही डाल दिया। ओके, ये गया आधा कप दही। विस्कर आपके पास हो तो ठीक है, नहीं हो तो it's not a big deal. जैसे मैंने कहा था ना, इसमें चिपक जाएगा। अब हम इसको मिक्स कर रहे हैं। दही आप थोड़ा सा एक दो चम्मच बढ़ा भी सकते हैं, because दही अच्छा होगा तो आपके cake का जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आएगा।
मैं कुकिंग बहुत ज़्यादा नहीं करती हूँ, लेकिन कभी कभी मेरा मन करता है तो मैं कुछ बना लेती हूँ। मेरा सुबह से आज मन था कि आ, मैं जो घर पे जाऊंगी और मैं केक बनाऊंगी। ओके, तो ये हो गया आपका घर का बना हुआ मिल्क मेड तैयार। समझ रहे हैं आप, कोई फैंसी चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है, सब घर का बना हुआ ही है। मुझे दूध चाहिए होगा, दूध भी हमें ठंडा नहीं चाहिए, रूम टेम्परेचर पे चाहिए। तो हम उसको थर्टी सेकेंड्स हम दूध को निकाल के गर्म कर लेंगे। और ये शुगर जो है हमें पूरा जितना क्वांटिटी हमें चाहिए था उससे हमने कम उसको मिक्सर में ग्राइंड किया था, तो हम इसलिए शुगर हमने दोबारा ग्राइंड किया है ताकि जो क्वांटिटी है वो प्रॉपर पूरी हो। आप जब केक खाएं तो आपको मीठा लगे ना कि फीका लगे, इजंट it? हम्म हम इसके बाद बैटर को थोड़ा सा टेस्ट करके चेक करेंगे बाद में, लास्ट में अगर हमें लगेगा कि हमने कुछ कम ज़्यादा डाला है तो वो भी पता चल जाएगा। तो इसमें हमने क्या क्या ऐड किया है, सबसे पहले हमने इसमें घी डाला, घी हमारा आधा कप था। उसके बाद हमने उसमें दही डाला, दही भी हमारा आधा कप था। फिर उसके बाद हमने एक कप शक्कर डाली, जो हमारा मेजरमेंट के हिसाब से जिस कप से हम यूज़ कर रहे हैं उसी से, कुछ फैंसी नहीं है, सब घर की चीज़ें हैं। अभी आपका मिल्क मेड बनकर तैयार हो चुका है, घर का मिल्क मेड है ये हमारा, ठीक है। अब इसमें हमें क्या डालना है, अब इसमें हमें डालना है रवा। ये देखिए, ये पूरा घर का मिल्क मेड आपका बनके तैयार हो गया है। अब आपको इसमें रवा घोलना है। रवा घोलने के साथ फिर हम इसमें दूध डाल देंगे। ये दूध है कि दही है? दूध है ना, ओके,
हम्म थर्टी सेकेंड के लिए माइक्रोवेव करना है।
एक कप दूध है ना।
हम्म।
कूल। थर्टी सेकेंड्स के लिए भी नहीं, हम इसको सिर्फ टेन सेकेंड्स रख रहे हैं ताकि सिर्फ इसका जो एकदम जो कूलिंग इफेक्ट है वो खत्म हो जाएगा। सिर्फ हम उसको टेन या फिफ्टीन सेकेंड्स ही रखेंगे। निकाल दो। ओके, इधर आ जाओ, मैं निकाल लूंगी, रहने दो। ये हो गया हमारा जो मिल्क है वो उसका जो कूलिंग इफेक्ट था वो कम हो जाएगा अब इसमें। अब हम इसमें डाल रहे हैं हमारा पिसा हुआ रवा सूजी। कई लोग थोड़ा थोड़ा करके डालते हैं, पर आपकी मर्जी है, आप इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
बड़ा स्पून दूँ?
कोई इशू नहीं है। अभी हम इसमें मिल्क भी डालेंगे तो ये प्रॉपरली जो बैटर है वो रेडी हो जाएगा। अभी आपको लग रहा है बहुत पतला है, लेकिन ये थोड़ी देर के बाद ये थिक हो जाएगा, इसलिए हम इसमें अभी सिर्फ आधा कप ही दूध डाल रहे हैं। हमें इसमें लगेगा कि ये थिक है, उसके बाद भी तो हम उसमें और आधा कप दूध डाल के बैटर रेडी हो गया है। इसको बीस मिनट के लिए हमें ढक कर रखना है। हम फिलिप्स के air fryer में भी केक बना सकते थे, हम माइक्रोवेव में भी केक बना सकते थे, लेकिन अभी हम कुकर में बना रहे हैं। तो कुकर को रेडी करने के लिए हमें कुकर में पहले नमक डालना होगा। ये इतना नमक मेरे हिसाब से काफ़ी होगा। ये नमक डाल दिया हमने इसमें, और हमें इसको ऐसे ही छोड़ना पड़ेगा एटलीस्ट बीस पच्चीस मिनट के लिए। ये पूरा तैयार हो जाएगा तब तक, और फिर उसके बाद हम इसमें अपना केक का बैटर सेटल करके रखेंगे। हमारे केक को भी तब तक बीस मिनट हो जाएंगे। तो ये हमने इसमें डाल दिए हैं बादाम और काजू, और यही हमें पसंद है। आप चाहें तो किशमिश, टूटी फ्रूटी, जो भी आपको अच्छा लगे ड्राई फ्रूट्स में आप इसमें डाल सकते हैं, बेरीज वेरीज जो भी अच्छा लगे आपको, जैसी आपकी श्रद्धा। अब देखिए मैंने कहा था कि आधा कप हम दूध डाल रहे हैं, अगर हमें लगेगा तो ही हम दूध डालेंगे। अभी हमने इसमें दूध आधा कप ही डाला, उसके बाद भी ये अब, अब उतना है कंसिस्टेंसी इसकी कि हमें इसमें अब और दूध नहीं ऐड करना है। अब हमने इसमें डाल दिए पिसी हुई इलायची यानी कार्डमम, ग्रीन कार्डमम जिसे हम बोलते हैं, छोटी इलायची, उसके दाने पीस कर थोड़े से डाल दिए हैं। अभी भी दोबारा हम इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे क्योंकि हमारा कुकर तैयार नहीं है। हम जब तक अपना केक के लिए जो हमें बर्तन चाहिए हम वो रेडी कर लेते हैं। आइए अभी हमें इस टिन को ग्रीस करना पड़ेगा। ग्रीस करने के लिए हम इसमें घी फैला रहे हैं ताकि हमारा जो बैटर है वो चिपके नहीं। अब इसमें नहीं, ठीक है, हाथ से कर लिया आप छोड़ो। अब इसमें हम हमने ग्रीस कर लिया इसको, आप ब्रश से कर सकते हैं। मैंने कहा मैं फैंसी कुकिंग नहीं कर सकती हूँ, जो हाथ में आया तो कर लिया, तो फैंसी कुकिंग नहीं है भाई हमारे यहाँ। हमें जो करना होता है हम जो इजीली हो सकता है समय बचा के वो हम करते हैं। तो ये हमारा टिन ग्रीस हो गया है एज you can see. अब इसमें हमें थोड़ा सा हम हल्का सा आटा इसमें डालेंगे ताकि ये कोटिंग तैयार हो जाए। कई लोग बटर पेपर भी रखते हैं, पर हम बटर पेपर नहीं रख रहे हैं। ये हम आटा रख रहे हैं, डाल रहे हैं इसमें। इससे हम इसकी बेस तैयार करेंगे जिसमें बैटर हमारा स्टिक नहीं करेगा। ऑलराइट, ये देखिए, ये पूरा घी में जाकर स्टिक हो गया है, यानी अब ये हमारे बैटर के लिए तैयार है। तो ये बर्तन आपका बैटर के लिए तैयार हो गया है। अब हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे और बेकिंग पाउडर डालने के बाद हम इस केक को, देखिए ऐसा तो कुछ नहीं है कि आप चेक नहीं कर सकते, आप बिल्कुल चेक कर सकते हैं। प्रॉपर मीठा है, कम भी नहीं है ज़्यादा भी नहीं है, प्रॉपर मीठा है। और अब हम इसको, इसमें आप हाफ स्पून बेकिंग पाउडर डाल दीजिए ताकि ये प्रॉपर, क्योंकि इसको आपको स्पंजी बनाना है, स्पंजी बनाने के लिए आपको थोड़ा बेकिंग पाउडर तो इस्तेमाल करना पड़ता है। ठीक है, अब इसको हम
Nani in the house.
हम्म ननी the house, ननी के लिए केक बन रहा है ना ननी। अब इसको हम विस्क करेंगे, जितना अच्छा विस्क विस्क होगा उतनी अच्छी इसको जब केक बनेगा तो स्पंजी बनेगा। लीजिए, अब ये तैयार है। ऑलराइट, अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं हमारा बैटर। और ऑलमोस्ट हमें लग रहा था कि हमारा जो बैटर है वो बच जाएगा, लेकिन ये प्रॉपरली चला गया इसके अंदर, पूरा आ गया है। ये आप कोई सा भी बर्तन ले सकते हैं, या फिर आपको माइक्रोवेव में बनाने में कंफर्टेबल है तो माइक्रोवेव में प्री हीट करके आप उसे आधा घंटा पच्चीस मिनट जो टाइमिंग आपका माइक्रोवेव लेता है केक बनाने में, आप उसमें कर सकते हैं। air fryer भी सेम है, आप उसमें भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। को प्रॉपरली ये सेटल हो जाए इसलिए हम इसको थोड़ा सा टैप टैप करेंगे, उसे डाल देंगे ताकि जब ये बनकर आए तो थोड़ा और अच्छा दिखे।
Garnishing.
हम्म yes, जब ये बन जाएगा तो थोड़ा और भी दिखने में खूबसूरत लगेगा, इसलिए। अच्छा देखिए, दूध हमने बचा लिया क्योंकि हमें नहीं लगा नीड की जाना चाहिए, ज़बरदस्ती चीज़ों को नहीं भरना है। अगर आपको लग रहा है बादाम ज़्यादा हो गया हमारे घर में गिर रहा है <laughs> तो अगर आपको लगता है कि it's need तो ठीक है, नहीं नीड है तो जाने दो उसे, ठीक है। अब हम अब डायरेक्टली हम जो है इस नमक के ऊपर, क्योंकि हमने नमक डाला है, अब हमारा ये केक जो है वो बर्तन जो है तैयार है, तो हम इस नमक के ऊपर डायरेक्ट अपना बर्तन नहीं रखेंगे, हम इसके ऊपर रखेंगे एक कटोरी। और बी केयरफुल, बहुत आराम से, बहुत आराम से आपको इससे बचना है। पीछे हटो, आपको बहुत आराम से इसको रखना होगा। मैं सोच रही हूँ मैं जल ना जाऊँ, इसलिए मुझे बहुत
आप इससे ही कर लो,
ओके। तो ये प्रॉपरली सेट हो गया है। आप देख सकते हैं नीचे नमक है, नमक के ऊपर एक कटोरी है, कटोरी के ऊपर ये हमने केक रखा हुआ अपना। और अब हम इसे बगैर सीटी के बंद करेंगे चालीस मिनट के लिए। हमें सिम पर इसे मिडल, आप कह सकते हैं मिड पर हमें इसे पकाना है और सीटी नहीं लानी है हमें इसे। ये हमारा, आप कह सकते हैं इसे ओवन, ये आपका एक तरह से ओवन जो है वो तैयार है, यह काफ़ी है, ठीक है। अब हम इसको मिड टू हाई फ्लेम पर रखेंगे, ना हम इसको लो पर रखेंगे ना हम इसको हाई पर रखेंगे, मिड टू हाई पर रखेंगे और इसको हम एटलीस्ट फोर्टी मिनट्स तक पकने देंगे। हमारा जो टाइम है स्टार्ट हो गया, हमें इसको फोर्टी मिनट्स छोड़ना पड़ेगा। उसके बाद हम देखते हैं हमारा केक कैसे बनता है। ओके, और ये हो गया है हमारा केक तैयार। और हमने इसमें गार्निश करने के लिए कुछ मंगाया तो नहीं था, लेकिन हमारे पास कुछ चॉकलेट्स हैं, तो हम इसको ऐसे ही इसके ऊपर रख रहे हैं थोड़ा थोड़ा करके, ताकि इसमें भी लुक थोड़ा सा अच्छा, डिफरेंट, लाइक सुंदर सा। तो हम कुछ भी करके गार्निश कर रहे हैं, प्लीज़ आप उस पर डाउट मत करना, क्योंकि अभी हमने कोई ऐसी प्रिपरेशन नहीं की थी आइसिंग वाइसिंग की। It's like घर में बस हमें खाना था तो हमने जस्ट बना ली। लेकिन इस पर मेल्ट हो रही है चॉकलेट, पता है उस पर वो गर्म इतना हीटेड है वो केक इस वक्त कि वो चॉकलेट जो है इस पर मेल्ट हो रही है।
बाकी बची हुई हमारी।
नहीं, हम सारी लगा देंगे।
बिल्कुल हमारे लिए तो सोचो दीदा।
So here is my cake तैयार। अब हम इसको काटेंगे और देखेंगे कि नन्ही का रिएक्शन। खा चॉकलेट मेल्ट होना शुरू हो गई है, आप देख सकते हो ये मेल्ट होना शुरू हो गई है क्योंकि बहुत हॉट है ये केक, बहुत फ्रेश है। और नन्ही अब इसको काटेगी। बहुत ही प्यारा सा गोल्डन ब्राउन कलर आया। ओ my God नन्ही, ये वैसा नहीं है जैसा होटल्स या रेस्टोरेंट में मिलता है, ये घर का केक है भाई। Okay, wow, see the steam, गर्मा गर्म केक।
मैंने काटा है पर मैं ये खाऊंगी क्योंकि टेस्ट ठंडा ठंडा।
हम्म रुको मैं दे रही हूँ।
ममता।
कैसा है? कम ऑन, कैसा है?
मैंने चॉकलेट खाने का टेस्ट नहीं आ रहा।
अरे यार, अब मैं इसको खाकर देखती हूँ कि कैसा बना। Not bad.
<laughs>
Yummy.
थोड़ा सा
Hmm
Do this.
hmm <laughs> Bye.